Welcome students, आज हम लोग Animal Kingdom के जिस नए टापिक को डिसकस करेंगे वह है बेसिस आफ क्लासिफिकेशन का बेसिस आफ क्लासिफिकेशन में आप लोगोंने कई अलग अलग क्राइटेरिया इसके बारे में कई अलग अलग करेक्टर्स के बारे में पढ़े हैं जिसको मैंने इसके पहले के लेक्चर्स में समझाया था और उसमें हम लोगोंने ये देखा था कि कुछ करेक्टर्स हैसे होते हैं जो एनिमल्स को अलग अलग काटेगरी में डिवाइड करने में हेल्प करते हैं उसी कटेगरी में आज हम लोग आएंगे बेसिसाब क्लासिफिकेशन का एक है निव टॉपिक डिस्कस करेंगे जिसका नाम है सी लोग इसको हम लोग डिस्कस जो आज टॉपिक करने चल रहे हैं वो टॉपिक है सी लोग के बारे में सी लोम इस सी लोम का कांसेप्ट क्या होता है सी लोम होता क्या है इसके बारे में हम लोग डिटेल में अभी समझेंगे और इसको आप देखिएगा भी कि सी लोम क्या होता है तो इसमें एक कंसेप्ट ही आता है कि सी लोम एक बॉडिक कैविटी होती है सी लोम के बारे में कि सी लोम इस बॉडिक कैविटी derived from derived from mesoderm किसे भाई? तो आंसर है mesoderm से यह बड़ा important term है कि किसे यह cavity derived होगी तो आंसर मिलेगा आपको mesoderm से clear है? What is silom? In general, general में silom क्या है? Silom is a body cavity derived from mesoderm एक concept तो इसका यह हो जाता है और एक concept इसका यह होता है कि silom is a body cavity silom is a body cavity present present between present between body wall यह real definition यह ही है body wall and gut body wall and gut and surrounded surrounded ध्यान रखियेगा surrounded कैसे तो आंसर है externally as well as internally by mesoderm by mesoderm यहाँ भी आपको वही चीज मिलेगी कि वह mesoderm से क्या होनी चाहिए? surrounded होनी चाहिए तो silom is a body cavity derived from mesoderm बिलकुर real definition और अगर correctly एक suitable way में इसको describe अगर कर रहा हो तो हम बोलेंगे silom is a body cavity present between body wall and gut and surrounded by mesoderm externally as well as internally बाहर से भी और अंदर से भी चलिए मैं आपको दिखाता हूँ यह होता क्या है? तो आप ऐसे समझने कोसिस करिएगा दिखिए जैसे माल लिजिए एक diagram हम जंडल बनाने कोसिस कर रहे हैं और आप समझ भी सकते हैं इस diagram को easily एक आर्गनिजम है उस आर्गनिजम की बाहर की तरफ एक body wall है ऐसे ठीक है न? देखिए जो आभी मैं बाहर की तरफ ड्रा किया हूँ यह उसकी body wall है और एक उसकी यह अंदर की तरफ गट है इसको हम क्या बोलेंगे? गट बोलेंगे अब बाहर की तरफ क्या दिखेगा हमें? तो अंसर है body wall दिखेगा यह body wall दिखेगा ठीक है न? और आपको मैं मैं बताब दूँ कि यह जो body wall है इस गट से मिजेंट्रीज के द्वारा जुड़ी होती है यह मिजेंट्रीज है मैं नाम लिखता हूँ यह body wall है body wall यह gut है यह gut हो गई बाहर body wall अंदर क्या हो गट gut की wall हो गई यह gut की wall और दोनों को body wall और gut को जोडने के लिए बीच में lining आप देख रहे हैं इसको मिजेंट्रीज कहा जाता है मिजेंट्रीज ठीक है ना इस इस मिजेंट्रीज अब आप ध्यान से देखिए यह body wall और यह gut डोनों के बीच में खाली space आपको दिख रहा है यह वाला खाली space अब यह खाली space जो है एक membrane से घीरा रहेगा ऐसे यह खाली space एक membrane से घीरा है आपको ऐसे याद रखना है कि बाहर से भी घीरा है और अंदर से भी यह बाहर से भी घीरा है और अंदर से भी घीरा है तो ऐसा ही यहाँ भी होगा अब देखिए इसको जो मैं ड्रा कर रहा हूँ ठीक है न? तो एक बाहर बाडी वाल हो गई, एक अंदर गट हो गया अब बाडी वाल और गट के बीच की ये खाली जगा है ये वाली खाली जगा है इस खाली जगा में बाहर भी मीजोडर्म है, अंदर भी मीजोडर्म है तो इसी खाली जगह को इस cavity को हम लोग sea loam नाम देते हैं this is known as sea loam और आप देखिए इसके बाहर भी mesoderm और अंदर भी क्या हुआ mesoderm हुआ एकदम बिल्कुल clear आपके दिमाग में यह तस्वीर बैट गई होगी कि what is sea loam अब ऐसे मेरे समझी मेरी बाड़ी को देखिए हमरे बाड़ी का बाहरी हिस्सा जो भी आप देख रहे हो में क्या है answer है body wall है और mouth से लेकर के anus तक क्या हो गया gut हो गया तो हमरे body के center में जो gut है और बाहर body wall है इन दोनों के बीच में कुछ खाली जगह है और उस खाली जगह की characteristics है कि वो बाहर से भी मतलब body wall के side से भी और gut के side से भी elementary channel के side से भी mesoderm से surrounded है तो body wall body wall और gut center में gut ऐसे मा लिजे ये body wall हो गई और ये gut हो गया तो इन दोनों के बीच में आपको ये खाली जगह दिख रही है इस खाली जगह में इधर भी mesoderm है इधर भी mesoderm है तो mesoderm से surrounded ये जो cavity है इसका नाम क्या है sea loam होता है अब जल्दी से इंद्रों definitions को लिख लीजे कि the body cavity derived from mesoderm is known as sea loam एक point और दूसरा point क्या कहता है दूसरा point बहुत simple way में इसको समझाने एकोसिस कर रहा है कि एक ऐसी body cavity है जो body cavity body wall और gut के बीच में है तो students आपने देखा कि हम जिस siloam के बारे में डिसकस करना चाह रहे थे वो siloam आप समझ से को कि body cavity है mesoderm से surrounded है कैसे इसको आप आचानेंगे तो आपको पहचानने के लिए बहुत अच्छा तरीका मैंने समझाया कि gut देखिए body wall देखिए दोनों के बीच की खाली जगा को आप देख लीजिए जो बाहर अंदर दोनों तरफ mesoderm से surrounded है इसी खाली जगा का नाम siloam होता है जिसमे बहुत ज़्यादा visceral organs पाय जाते हैं इसके अंदर चलिए ये siloam अगर आपको समझ में आ गया तो मैं आपको इसके आगे ले चलता हूँ और मैं आपको बताने कोसिस करता हूँ कि siloam के base पर animals कितने तरह के होते हैं देखें siloam हो गया अब हमें इस siloam के base पर animals को बताना है कि animals कितने तरह के होते हैं तो आप ध्यानस देखें siloam के base पर animals जो होते हैं वो तीन अलग-अलग तरह के बताये गाए हैं थ्री डिफरेंट टाइप्स के एक होता है इसमें जिसको हम लोग a siloamate कहते हैं एक animal का नाम क्या होता है a-c-o-e-l-o-m-a-t-e a siloamate दुसरा जो होता है इसको हम लोग c-do-siloamate कहते हैं c-do-silo-mate थोड़ा बड़ा हो रहा है बड़ आप समझेगा इसको a siloamate दुसरा pseudo p-s-e-u-do c-o-e-l-o-m-a-t-e pseudo siloamate और मैं आपको तीसरे animal की तरब ले चलता हूँ जिसको siloamate siloamate या इस कौम लोग u siloamate भी बोलते हैं क्या बोलते हैं u siloamate u का मतलब true होता है ठीक है न अब देखे थी different types के animals हो गए एक a siloamate एक क्या pseudo siloamate एक का नाम siloamate या इसको क्या बोला गया u siloamate तीनों की पाचाना को क्या यद रखनी है तो यहाँ याद रखिएगा कि ऐसा animal जिसमें siloam absent रहता हो क्या रहता हो absent ये animal ऐसा है जिसमें siloam है तो बट कैसा है answer है false false siloam है देखिए पहला वाला a siloamate बोला गया इसका मतलब siloam इसमें क्या हो गया absent और अगर pseudo siloamate बोला तो इसका मतलब siloam इसमें क्या हो false हुआ siloamate का मतलब जिसमे true siloam पाया जाता है क्या पाया जाता है भई ट्रू सीलोम है रियल सीलोम पाए जाता है अब चलिए सब के बारे में समझाते हैं कि सीलोम एपसेंट है तो क्या मतलब है इसका तो अब दिखिए इसमें सीलोम की करेक्टिस्टिक्स क्या है तो जैसे मैं एक कर कर डयग्राम छोटा सा बनाने कोसिस करूं यहां पर कemitि कि अपी इस डैग्राम को देखिए समझने आ जाएगा कि पिर एक क्लाइं हम यहां भी बना देता हूँ एक डाइग्राम यहां भी बना देता हूं, यहां पर सबसे बाहर की तरफ मैं एक लेयर दिखाता हूं, देखें एक लेयर हो गई, क्लियर, एक लेयर यहां भी मैं दिखा देता हूं, और एक लेयर यहां दिखा देता हूं, ठीक है ना? तीन अलग-अलग लियर है अब इसको तीनों को समझने की कोशिश करिए सबसे बाहर यह जो होगा एक्टोडर्म का होगा तूसरा मीजोडर्म का होगा तीसरा इंडोडर्म का होगा और इन तीनों के अंदर अगर आप तीनों को लियर को एक बाड़ी वाल मान लिजिए ऐसे बाड़ी वाल तीनों को मान लिया मैंने ये तीनों क्या हो गई? बाडी वाल हो गई ये तीनों मिलकर के बाडी वाल बना ले गया और अंदर की तरफ एक कैविटी है अंदर की तरफ क्या है? कैविटी तो आप देखिए इसमें बाडी वाल के सीधे अंदर क्या हो गई? कैविटी हो गई इसलिए इसमें Sylom तो नहीं पाया गया Sylom कब पाया जाता है जब बाहर body वाल होती अंदर gut होता दोनों के बीछ में जगा होती और यह Bizoderm इसको क्या करता Lined करता Bहर से भी और अंदर से भी तो यह Ektoderm Miesoderm Indoderm 3 हो गया Body Cavity हो गई तो इस तरह के characteristics वाले जैसे आप एक डियाग्राम को ये भी देख लीजिए, ये सबसे बाहर की तरफ एक्टोडर्म के लिए, ऐसे अंदर की तरफ इंडोडर्म के लिए, और बीच में ऐसे, मीजोग्लिया, बीच में क्या हुआ, मीजोग्लिया, यहाँ मीजोडर्म है ही नहीं, तो ये एक्टोडर्म है, ये मीजोग्लिया है दोनों को जोडने के लिए, मीजोग्लिया, और ये इंडोडर्म है, और ये एक कैविटी है, पैरागैस्ट्री कैविटी भी हो सकती है, गैस्ट्रोफेस्ट्रो कैविटी भी हो सकती है, तो यहाँ भी तो आप देखिए, अगर मालीजिये, इसको बाडी वाल मानते हैं, इसको गट आप मानते हैं, मीज य contrred नहीं है तो यह सीलों तो मिजो डर्म से डियाइट होता है। को साल अधाओ इसका मत्लब व्याओ कि इसके अंदर भी एक पंदर इसका जीव जिसे बॉडी वाल तो हो एकटो मीजो इंड़ो टीन ओ को मिला अंदर सींटर में कैभीटी हो आप ध्यांज दीजे ना आप लोग नहीं समझ रहें क्याँ यह कैभीटी अलग है यह सिंटर की ऑड़ीवाल और चाहिए सेंटर की जो cavity दिख रहे हैं गट की cavity और body wall दोनों के बीच में होना चाहिए ना की गट की cavity यहां कुछ बच्चे परिशान हो जाते हैं कि कहा cavity तो दिया है भाईया यह cavity नहीं है यह इस जीव का elementary canal यह गट का कोई part है होना क्या चाहिए था कि इसके और इसके बीच में cavity होनी चाहिए थी जो की नहीं है तो ऐसा जीव जिसमें body wall तो हो बट body cavity जो सीलोम है वो सीलोम ना हो यहां भी देखिए एक्टोडर्म और बांदर center cavity यह बीच में कोई cavity नहीं है ओर यहां भी सीलोम किया और इस एक्ञियर था कि अईसा जीव जिसके अंदर की इस पाय जाते हैं वह akis के होसकते कि तो चलिए मैं आपको बताता हूं यह जीव किसका हो सकता है इसका hempal हो तो इसका Ale जैसे उपर वाले का उपर वाले का एक्जम्पल उपर वाले का एक्जम्पल प्लेटी हेलमिन थीज है लेटी हेलमिन थीज है जिसमें की तीनों लेयर है एक्टो मीजो इंडो फिर भी बॉडी कैविटी नहीं है तीनों लेयर है एक्टोडर्म भी है मीजोडर्म भी है इंडो भी है फिर भी इसके अंदर बाडी कैविटी नहीं है तो एक ऐसा जीव जिसे मीजो डर्म होते हुए भी कैविटी नहीं है वह क्या कहलाएगा एस इलोमेट एक्जमपल क्या होगा लेटी हेलमेंटी फ्लाइट वार्म्स और इसको अगर एक्जमपल में आप दाएं तो इसका लेटी है एक्जमपल इसमांजेज होगा इसपांजेज होगे और नीडे determine सोगे क्या होगा मुझेडी तो तो इस एक इलोमेट के बारे मैंने आपको समझा दिया आए अब को समत्छाता हूँ सीड़ इलोमेट के बारे में इसको भी आप देखे ध्यान से यह एक जीव क्या बाडीवाल में बना रहा हूं ठीक है ना और सेंटर में इसका गट बना रहा हूं बना दिया मैंने बाहर की तरफ बाडी वाल अब ध्यान से देखना है इसमें ये बाडी वाल और ये गट वाल एलिमेंटरी कैनल की गट वाल और दोनों की बीच में खाली जगा है, है यहाँ पर तो अब मैं लिग देता हूँ ये बाडी वाल ठीक है ना, और ये गट ये गट, दोनों है, बाडी वाल भी है गट भी है, और दोनों के बीच में क्या है, एक इस्पेस भी है इस इस्पेस, मतलब ये कैविटी ये कैविटी हो गई तो एक अंदर सिंटर वाली कैविटी तो सब के अंदर रहेगी सिंटर से बाहर भी एक कैविटी हो गई लेकिन यह कैविटी मीजोडर्म से लाइंड नहीं है और सीलों के बारे में क्या होना चाहिए कि कैविटी भी हो हो और शुलानंड भी बाहर से मीजोडर्म हो और अंदर से मीजोडर्म हो तब ही उसको हम क्या मानेंगे Records और आनुछ मानेंगे तो बाड़ी कैविटी is present but not Lained by Mesoderm कर दों 국ण है क्या इसके अंदर मीजोडर्म ही पाया जाता है पाया जाता है भाई इसके अंदर ही मीजोडर्म देखिए जो रेट कलर्स में बना रहा हूं मीजोडर्म है अब इसमें मीजोडर्म कैसा होता है तो आप सुनिए यह मीजोडर्म しょう hoy scattered पांच के रुप में पाइद आता है when the scattered 1 पाउच के फर में पाइदाता है क्या चीश मिजोडर्म इसकैटर्ड पाउच अफ मिजोडर्म कि लें तो आप देखें क्याइटि youtube यह है ना- निजोडर्ण तो है लेकिन यह मीजोडर्म क्या scattered pouch के रूप में है यहां तो body cavity नहीं थी मीजोडर्म था लेकिन body cavity नहीं थी यहां body cavity है है body वाल और गट के बीच की जगा है लेकिन यह बाहर और अंदर मीजोडर्म से lined नहीं है the body cavity is present but not lined by मीजोडर्म and मीजोडर्म present in the form of scattered pouch then this type of sea lobe this type of cavity without मीजोडर्म लाइनिंग is known as सीडो सी लों यह फाल सी लों और यह किसने पाए जाता है भाई तो यह पाए जाता है राउंड वार्म्स में किसने पाए जाता है राउंड वार्म्स में और तो राउंड वार्म्स को हम लोग एसकेलमेंथीज कहते हैं क्या बोलते हैं एसकेलमेंथीज तो जितने भी राउंड वार्म्स होते हैं मतलब एसकेलमेंथीज का मेंबर होगा उसके अंदर बाडी कैविटी तो रहेगी लेकिन यह बाडी कैविटी फाल्स होगी क्योंकि बाहर और अंदर दोनों साइड से यह मीजोडर्म से लाइन नहीं होगी और इसमें मीजोडर्म इस कैटर्ड पाउच के रूप में पाया जाएगा अब चलिए सीलोमेट के बारे में समझाते हैं यह स्ट्रक्चर सीलोमेट का है यह स्ट्रक्चर किसका है सीलोमेट का है अथाथ एक ऐसा जीव देखिए यह पूरा का पूरा स्ट्रक्चर सीलोमेट का है ऐसे समझी है इसक यू सीलोमेट, जिसमें बाहर भी मीजोडर्म, ऐसे आप देखिए, है ना, रेड़ वाला मीजोडर्म है, क्लियर, तो देखिए, बाहर बाडी वाल हो गई, अंदर गट हो गया, अब बाडी वाल और गट के बीच में क्या हुआ, इसी खाली जगह को हम क्या बोल रहे हैं, सीलोम, क्योंकि ये बाहर भी मीजोडर्म से लाइंड है, और अंदर भी किसे लाइंड है, मीजोडर्म से लाइंड है, तो एक ऐसा जीव, जिसके अंदर, बाडी कैविटी और गट के बीच में एक स्पेस हो, और यह स्पेस बाहर और अंदर दोनों साइड मीजोडर्म से ल साइजो, सीलों और एक इंटेरो सीलों क्या होगा एक साइजो सीलों और एक इंटेरो सीलों ठीक है नहीं का मतलब यह होता है कि ऐसे जीव जिसके के अंदर की यह जो कैविटी हो वह मीजोडर्म की स्प्लीटिंग से बनता हो मीजोडर्म की स्प्लीटिंग से बनता हो वह साइजोसीलोमेट हो जाएंगे और जिसमें यह गट की जो इंडोडर्म है इसकी पाउचिंग से बनता हो पाउच से बनता हो वह इंटेरोसीलोम होगा अब को याद रखना है साजो सीलों का एक्जांपल इसका एक्जांपल क्या होता है भाई तो इसका एक्जांपल एनिलीडा एनिलीडा इसका एक्जांपल आर्थ्रोपोडा और इसका एक्जांपल मॉलस्का ठीक है न इसको देखिया आप एकाइनोडर्मेटा में इसका एक्जामपल इकाइनो डर्मेटा दूसरा हेमी कार्डेटा हेमी कार्डेटा और तीसरा कार्डेटा कार्डेटा अगर हम इवोलूस पर ही ट्रेंड की जड़ा बात करें इस्ट्रुमेंट जल्दी सिरली नहीं समझ पाता है इकाइनो डर्मेटा के रूप में हिमी कार्डेटा के रूप में क्योंकि इनवर्टिब्रेट्स हैं फिर भी इसका सीलोम किसमें पायता है इंटेरो सीलोम पाया जाता है तो मैं आपको बताने कोशिस कर रहा हूँ कि इकाइनो डर्मेटा है तो इस कटेगरी का मतलब इनवर्टिबेट्स का फिर भी इसके अंदर सीलोम साइजो सीलोम नहीं होता है कैसा सीलोम होता है इंटेरो सीलोम होता है तो अपने इवलूसनरी ट्रेंड को अगर देखा जाए इवलूसन के डिबलक्मेंट को तो इवलूसनरी ट्रेंड के अनुसार इकाइनो डर्मेटा मूर क्लोसली रिलेटेड है काडेटा से बाकी structure में देखें, character में देखें, function में देखें तो ये किस से related होगा? Invertebrates से, non-cardates से तो Echinodermeta पर आपको focus रखना होगा क्योंकि है तो Invertebrates, फिर भी इसका siloom कैसा होता है? Interosilom अगर इतना differentiation करने के लिए नप पुछे तो Enilida, Arthropoda, Malusca, Echinodermeta, Hemicardita, Cardita सब के अंदर कैसा character है? तो true siloom है and they all are siloomate, also known as you siloomate लेकिन अगर अंतर पूछ दिया तो Saiso siloom, Enilida, Arthropoda, Malusca और Interosilom, Echinodermeta, Hemicardita और Cardita को तो आप लोग, siloom के character के base पर भी हम लोग Animal को classify करते हैं और इसको आप देख रहे हैं बहुत ध्यान से इसको देखिए और इसको समझने की कोशिस आप करिए ति कैसे कैसे हम लोग Animals को classify किये? एक बार फिर से मैं आपको समझा देता हूँ कि siloom is a criteria on which animals are classified siloom एक criteria है जिसके अधार पर हम Animals को classify करते हैं How the animals are classified? तो first of all, you should know the definition of siloom what is siloom? siloom is a body cavity derived from mesoderm first point siloom is a body cavity between body wall and gut surrounded externally and internally by mesoderm externally and internally by mesoderm एक ऐसी body cavity एक दम बिलकुल क्लास ही है क्लास की तरह से इसको आप समझने कोशिस करेगे सब कुछ आ जायेगा easily एक ऐसी body cavity जो body wall और gut के बीच पाई जाती है और बाहर और अंदर दोनों साइड mesoderm से surrounded होती है The body cavity present between body wall and gut surrounded by mesoderm externally as well as internally is known as siloom और इस siloom के base पर siloom के base पर animals are classified in three category three category three category acylomate, pseudosilomate and cilomate animals are acylomate, pseudosilomate and cilomate the other name of cilomate is eucilomate in acylomate animal body cavity is absent cilom is absent there is no cavity between body wall and gut no cavity, no cavity body wall is made up ecto, meso and endoderm in the platyal menthe is flat worms इसमे body wall तो है gut भी है, gut भी है लेकिन body wall और gut के बीच में बीच में कोई space नहीं है इसका मतलब इसमें cilom present नहीं है अंदर कोई cavity नहीं है body wall और gut के बीच में इसलिए ये member कैसे कहलाएंगे acylomate but जैसे ही आप दूसरी ग्रूप में आगे बढ़ते हैं platyal menthe के आगे बढ़ते हैं हम लो तो cido cilomate का character मिलता है और cido cilomate का मतलब होगा एक ऐसा जीव जिसमें cilom तो होगा बट कैसा होगा false होगा cilom is false अब कैसे false होगा तो आप दिखिए न इसको मैं बता रहा हूँ कैसे body wall है बाहर gut है अंदर दोनों के बीच में खाली जगा आपको दिख रहा है white वाला तो ऐसा जीव है जिसके body wall और gut के बीच में body cavity तो है body cavity तो है but this cavity is not lined by mesoderm यह mesoderm से lined ही नहीं है क्या mesoderm इसमें नहीं है yes है mesoderm तो है लेकिण mesoderm is scattered pouch के रूप में है यह cavity को lined नहीं कर रहा है cavity को lined नहीं कर रहा है तो siloam तो है body cavity तो है लेकिण चुकिए mesoderm से lined नहीं है इसलिए कैसा है false siloam है और यह round warms में पाया जाता है जिस phylum का नाम है escalmanthis और siloamate में देखिए siloamate का मतलब हुआ true siloam क्या है भई true siloam एक ऐसा जीव जिसके अंदर siloam वास्तवीक है real siloam है और real siloam का मतलब क्या होगा तो body cavity होगी gut होगा दोनों के बीच में space है है ना बाडी वाल और गट के बीच में space है और यह space बाहर से भी और अंदर से भी मीजोडर्म से लाइन देखिए बाहर अंदर दोनों यह बाहर यह अंदर यह बाहर यह अंदर तो the cavity present between body wall and gut lined externally by mechoderm internally by mechoderm is known as true salome और ये ट्रू सीलोम किसके अंदर पाया जाता है तो एनिलीडा, मॉलस्का, आर्थ्रोपोडा, एकायोंडर्मेटा, हेमिकार्डेटा, कार्डेटा तेकिन यहाँ पर मैं आपको थोड़ा एडवांस बता दिता हूँ, थोड़ा सा आपके नालेज के लिए कि ट्रू सीलोम भी दो तरह का होता है, एक साइजो सीलोम और एक इंटेरो सीलोम साइजो सीलोम का मतलब किसने पाया जाएगा, एनिलीडा में, आर्थ्रोपोडा में, मॉलस्का में और interoo solom बहुत important कि इकाइनोडरमेटा का solom size नहीं होता, इसमें नहीं आता, इसका solom कैसा होता है? इंटेरो solom होता है, hemicarita का solom कैसा होता है? इंटेरल सीलों और काडेटा में तो खेर होगा ही होगा तो इस तरह से आपने सीलों की करेक्टिस्टिक्स को देखा अगर हमें लिखना पड़े तो कैसे लिखेंगे देखिए जैसे यह सीलोमेट है तो एनिमल्स दा एनिमल्स इन विच शीलोम इस अपसेंट पस इतना लिख देना आपको शीलोमीज अपसेंट नोन आज असीलोमेट एग्जम्पल प्लेटी हलमन्थीज इस्पांजेज निडरियांस टीनोफोर्स तिका था अपने एग्जम्पल अच्छे चलिए इसके बाद से अगर आपको लिखना हो इस सीडो सीलोमेट के बारे में तो क्या लिखेंगे तो दिखें हम इसके बारे में आपको बता रहे हैं इसके बारे में क्या लिख रहे हैं एनिमल्स दा एनिमल्स in which body cavity is present body cavity is present but not lined by mesoderm विखे कितनी अच्छी लाइन आ गई हाँ पर body cavity is present but क्या खहा रहा है not lined not lined by mesoderm एक बात दुसरा mesoderm is present in scattered pouches scattered pouches और mesoderm किस रूप में प्रजेंट है scattered pouches के रूप में are known as seedosilomid example roundworms या phylum का नाम पुछे तो escalmentis चलिए अब मैं अभी इसको भी मिटा जेता हूँ और ट्रू सीलों पर हम लोग आ जाते हैं किस पर आ जाते हैं इस ट्रू सीलों पर तो इस ट्रू सीलो मेंट या सीलो मेंट जीव की डिफनीशन वही है जो करेक्ट सुरू की डिफनीशन है कि एनिमल इन्विस ट्रू सीलो में प्रेजेंट बिट्विन बॉडी वाल एंड गट लाइंड एक्स्टर्नली एंड इंटर्नली बाई मीजो डर्म जो डिफनीशन थी वही दूसरी वाली डिफनीशन सेकेंड वाली वोट सीलो में दी जाती है थोड़ा समय आपको साइजो सीलोम और इंटेरो सीलोम के बारे में बता दूँ जैसे माल लीजिए आप देखो इधर साइजो सीलोम हम ले लेते हैं साइजो सीलोम ठीक है न और यहाँ पर आप एनिमल्स को देखो यह इनिमल है और इसकी यह क्या हो जाएगा तो यह इसका बाडी वाल हो जाएगा पाहर वाला क्या है बाडी वाल अंदर का क्या है गट है यह गट है पाहर बाडी वाल अंदर क्या हुआ गट हुआ इसके अंदर यह तो आपस से मीजेंटरी के दोर जुड़ा ही रहेगा एक मीजोडर्म है ऐसे आप समझेगा यह मीजोडर्म है यह मीजोडर्म है बतलब इसके अंदर मीजोडर्म है यह रेड़ वाला अब क्या होगा आगे ताप आगे देखिए बाडी वाल में तो कोई changes नहीं होगा जैसा इसका बाडी वाल वैसा इसका बाडी वाल रहेगा ही रहेगा जैसा इसका गट वैसा गट भी रहेगा यह मिजो डर्मी splete कर जाएगा देखिए ऐसे होगा यह तो मीजेंटरी के दुर्ण जुड़ा हुआ है अब यह क्या कर रहा है कि यह मीजोडर्म स्प्लेट करजाएगा ऐसे एक फट जायेगा बीचों बीच यहां चार देखने को आपको मिल रहा है कि यह मीजोडर्म की स्प्लिटिंग हो रही है कि इस प्लीटिंग कि आफ मीजोडर्म है ठीक है ना और आप लास्ट में देखेंगे जब वो फट गया है इसका मतलब क्या है अब यह फैल लेगा फैल लेगा ना तो फैल करके देखे एक कम्प्लीट बॉडी केविटी इसने बना लिया मिजोडर्म से तो इसका नाम क्या हो गया सीलों हो गया नमें उसका नाम क्या हो गयाए और इंटेरों सीलों मतलब इंटेरान कैविटी होती है इसमें एक्चुल में क्या होता है मैं इसको भी आपको थोड़ा सा कि देखिए बताना भी प्राब्लम नहीं है लेकिन जैसे जैसे आगे डिटेल बताते जाएंगे जिसकी जरूवत नहीं आपको तो क्वेस्टन भी अन्नेसेसरी उठता है मेडिकल में इसकी कोई जरूवत नहीं मेडिकल में सिर्फ एक्जामपल आपको याद रखना होता है कि जैसे माली जीए कि यह एक जीव की बॉड़ी वाल है बाहर की तरफ कि ठीक है न और इसकी एक गट है कि अब मैं इसको भी लिख देता हूं बॉड़ी वाल है और यह क्या हुआ गट है अब क्या होगा आगे कि सुनिए कि दिखिए कि यह गट जो होगा ना इसमें पाउच निकलने लगेंगे ऐसे गट में पाउचिंग हो जाएगे ऐसे फैलते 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 चला जाएगा और अब यह गट की वाल अंदर की तरफ हो गई है कि गट अंदर ही रहेगा और इसके बाहर यह जो पाउचिंग निकले गी वह मीजो ड amendments की पाउस निकलेगी और यह चारो तरफ से को स्राउंड गर लेगा कर दोए तो यह क्या बोलें गट पाउच है फिर बाद में यह मीजों डर्म से स्राउंड कर लेगा पूरा का पूरा इधर वाला ऐसे और इधर वला इधर आजाएगा तो एंख आइसी प्रक्रिया जिसमें कि जो बॉडि कैविटी है मतलब यह क्या है सी लोम यह सी लो यह कि गट के पॉचिंग से बनता हो गट की पॉचिंग प्रक्रिया के बाद बनता है splitting नहीं होती हो जब pouch बनेगा यह पाउच बहता जाएगा बहता जाएगा फिर इसको मीजोडर्म बनेगा इसको surround कर लेगा तो इस तरह के सीलों को हम लोग क्या बोलते हैं intero silo interon cavity gut की cavity मतलब क्या हुआ gut की cavity interon इस interon से सीलों बना और मीजोडर्म से line हो गया तो इसका नाम क्या हो गया intero silo और यह किसे पाया गया इकाइनोडर्मेटा हेमी काडेटा और काडेटा में तो आप लोग सीलों के बारे में detail समझा भी दिया मैंने और मुझे लगता है कि आपको याद भी रहेगा कि सीलों के basis पर भी हम लोग animal को classify करते हैं कैसे करते हैं तो यह आपके सामने था चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और physiological character के base पर animal को classify करने की कोशिस करते हैं ध्यान से सुनना है यह सब characters structural characters थे संदचनाओं का difference था इसके बाद अब हम लोग आ रहे हैं कि कैसे हम animal को physiological character के base पर how we classify animals on the basis of physiological characters physiology के characters के base पर अब है कि सुनिए कि सबसे पहला फीज्योराज करेक्टर रहे उठाते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम का अब हो है कि मनी डाइजेस्टिव सिस्टम अब कि डी शिस्टेम के बेस पर हम एंइमल को क्लासिफाइए करने चल रहे हैं अब कि अप्र Sizस्टल्म κα में पाइट क्या होता है Just keep हो कि अब को सोच ये तो देश्टिटी सिस्टम का जो में पाइट है में पाइट है यह एलिमेंटरी कैनाल कहलाता है क्या कहलाता है गट है ठीक है न और गट के बेस पर हम एनिमल्स को दो ग्रूप में डिवाइड करते हैं यह गट कैसा हो सकता है तो खुछ से सोचिए यह गट या तो इंकम्प्लीट हो सकता है यह फिर कैसा हो सकता है कम्प्लीट कोई भी लापरवाही किसी भी स्टेश पर काम नहीं करेगी यह सब ही आएगा आगे के हर फाइलम में आता जाएगा और यहां जिसको नहीं याद हुआ आगे बहुत दिक्कत उसके साथ हो जाएगी इसलिए यहां जो हम डिसकस कर रहे हैं बेसीस यह सब को याद होना चाहिए इनकम्प्लीट और कम्प्लीट इनकम्प्लीट क्या है चलिए मैं आपको दिखाता हूँ जैसे माली जी यह एक एनिमल से इस एनिमल के अंदर एलिमेंटरी कैनाल है दिखिएगा इस इस गट यह गट अलग बात है कि यह गट आपको ब्रांच दिखेगी ब्रांचेज है न और यह क्या है तो सिंगल ओप्लीट और यही किसका काम करेगा तो यही एनस का भी काम करेगा तो एक ऐसा एनिमल जिसके अंदर गट है यह गट इनकंप्लीट है क्योंकि इसमें सिंगल ओपिनिंग है और यही ओपिनिंग कभी माउथ का काम कर रही है तो कभी किसका काम कर रही है एनस का तो ऐसे एनिमल जिसके गट में सिंगल ओपिनिंग हो गट है भी इंगल ओपिनिंग देन देगट इस नोन आज इनकंप्लीट गट यह गट इनकंप्लीट किसमें पाए जाता है तो आप देखिए न इनकंप्लीट गट किसमें पाए गया तो नीडेरिया में किसमें पाए गया नीडेरिया में यह इनकंप्लीट गट और किसमें पाए गया तो आंसर याद रखे है फ्लाइट वार्म्स में किसमें फ्लाइट वार्म्स में इनकंप्लीट गट है नीडेरिया में और इसमें मैं आपको दूसरा भी स्टेप समझाता हूँ एक एनिमस को आई सा आप देखिए ठीक है ना यह इसकी बॉडी वाल का स्ट्रक्चर है एक ट्यूब लाइक बॉडी वाल है और यहां देखिए यह गट है इसका यह क्या हो गया गट है ठीक है ना विस इस गट और एक इसका क्या हुआ माउथ और एक अंदर क्या हुआ एनस तो एक ऐसा एनिमल जिस एनिमल के अंदर एलिमेंटरी कैनाल हो गट हो और इस गट की कितनी ओपिनिंग्स हो तो गट की टूपिनिंग्स हो एक नहीं बल कितनी हो दो वन माउथ त्रू विच फूड इंटर जिसके द्वर आएगा अंदर एनस त्रू विच अंदाइस्टेट फूड रिलीज्ट आउट तो एक सिस्टम तो है ना डाइस्टिव सिस्टम जिसमें कुछ एनिमल हमें ऐसे मिलेंगे जिनका गट इनकंप्लीट होगा कुछ ऐसे मिलेंगे जिनका कंप्लीट होगा जब फाइलम डिस्काइब करेंगे तो वहां सीधे सीधे देंगे कंप्लीट और इनकंप्लीट गट लेकिन हमें पता होना चाहिए कि किस एनिमल में incomplete है और किस एनिमल में क्या है complete gut है तो इसमें अगर देखिये तो get कैसी हुई complete cut हो गई और इसका जब कभी example आपको लिखना होगा तो इसके बाद flat warm के बाद सभी के सभी नाम दे दीजिए जैसे round warm round warm से ले करके two cardates cardates चितने भी cardates हैं सब के अंदर ये gut कैसी होती है complete होती है आई ये और आगे बढ़ते हैं थोड़ा digestive system में एक physiology होती है जिसको हम लोग digestion बोलते हैं क्या बोलते हैं? डाइजेशन डाइजेशन ठीक है न? और इस डाइजेशन के बेस पर भी अनिमल दो तरह के होते हैं इसको हम मेटा दूना हो गया ये गट आप लोग बना लीजिए जिसमें की गट में सिंगल ओपिनिंग दिखाना है पतला दो ओपिनिंग नहीं है तो कैसा होगा? इनकम्प्लीट हो गया यहाँ दो ओपिनिंग है तो कैसा होगा? कम्प्लीट हो जाएगा इनकम्प्लीट किसमें निडेरिया और फ्लैट वार्म में कम्प्लीट राउंड वार्म से लेकर के काडेटा तक सब के अंदर कम्प्लीट होगा सुनिएं, डाइजेशन के बेस पर भी है इनिमल में डाइजेशन के प्रेक्रिया दो तरह की होती है दो तरह की एक इंट्रा-cellular digestion एंट्रा-cellular digestion और एक extra-cellular digestion दुनों समय में आ रहा है आपको इंट्रा-cellular और एक्स्ट्रा-cellular तो अब यहां भी ट्रेनीमल डिएजब हो रहा है के वल गट के के बेस पर ही कैसे कहें आप यहां आप देखिए आप तो समझ में आ जाएगा कि सुनिए इंट्रा सिल्लर का मतलब क्या होगा तो जैसे माली जी यह एक सेल है कि यह सेल और बाहर से कोई फूड आइटम आया कोई फूड इसके सेल्स के अंदर आया बाडी के अंदर कि और डाइजेसन की प्रेक्रिया सेल्स के अंदर हो जाए मतलब के डाइजेसन कि इनसाइड दे सेल इनसाइड दे सेल कि बाहर से फूड आना है तो क्या हो जाएगा तो यह क्या होगा intracellular intracellular मतलब digestion inside the cell तेकि जब extracellular कहेंगे आपको पता होना चाहिए कि इसके लिए गट होना जरूरी है इसके लिए क्या होना जरूरी है गट का होना जरूरी है गट होगा यह elementary कहना यह गट और बाहर से कोई भी फूड आएगा तो यह फूड इस गट के अंदर आएगा सेल के अंदर नहीं आएगा किसके अंदर गट के अंदर आएगा और इस गट के अंदर इस फूड के अलग-अलग लेवल पर डाइजेशन की प्रक्रिया होगी क्या होगा डाइजेशन तो दोनों को अगर आप देखिए ध्यान से तो समझ में आ जाएगा कि अगर digestion की प्रेक्रिया बिदिन दे सेल होती है तो क्या कहलाएगा intracellular और outside the cell outside the cell in the gut in the gut in the gut digestion outside the cell in the gut is known as extracellular प्रेक्रियां और अइसा classification किस्किस में होता है तो अदेखिए मैं आपको बताता हूं intracellular being GORDON आएगा तो प्रोटो जोवा किसमें होगा प्रोटो जोवा में intracellular being यहाँ एक example मैं आपको संभाओं नीडेरियान का आता है किस का आता है नीडेरिया ठीक है ना एक आएगा निडिरिया की मिसिस्ता क्या होती है तो उसके अंदर हाफ एक्स्ट्रा सेलुलर और हाफ इंट्रा सेलुलर होता है दोनों होता है निडिरियांस में मतलब पाइटली एक्स्ट्रा सेलुलर एक्स्ट्रा सेलुलर और पाइटली इंट्रा सेलुलर ठीक है दूनों तरह के डियेशन के प्रेक्रिया होती है एक्स्ट्रा भी होता है इंट्रा भी होता है निडिरियान से लेकिन जब कभी भी है आप लोग निडिरियान से उपर बढ़िए मतलब इसका एक्जाम्पल अगर में लिखना हो तो मैं लिख सकता हूं मैं बिटालता हूं इसको फ्लैट वार्म्स टू काडेटा फ्लैट वार्म्स से लेके काडेटा तक पूरा का पूरा डाइयेशन कैसा होता है एक्स्ट्रा सेलुलर तो फीजोलाजिके के बेस पर भी हम लोग एनिमल्स को क्लासिफाई करते रहते हैं और कितना सिंपल क्लासिफिकेशन है यदि इसको आप ध्यान से देखेंगे तो अपने आप समझ में आ जाएगा कि ये कैसा डाइयेशन की प्रक्रिया है कैसी किस तरह से इसको एक्स्पेंड किया जा सकता है अचलिए मैं आगे आपको बताता हूँ एक और स्टेप कि इस डाइयेशन की प्रक्रिया में ही कई अलागलागी स्टेजेज हमारे सामने आती हैं कि फीजोलाजिकल करेक्टर है तो आपको पता होना चाहिए क्योंकि पहला फीजोलाजिकल करेक्टर हम लोग यही लिखते हैं जीवों में अब मोड होता है इनके मोड आफ न्यूट्रीशन ठीक है ना कि डाइस्टिव सिस्टम में डाइसन के बेस पर मोड आफ न्यूट्रीशन होता है तो मोड आफ न्यूट्रीशन के बेस पर हम लोग पहला जीव जो रखते हैं वह हर्भी और्स का होता है कि हर्भी और्स अब आगको पता होगा कि बहु सारे एनिमल्स ऐसे हैं जो हर्भी और्स होते हैं ठीक है ना हर्भी और्स का मतलए क्या होगा तो आंसर है ग्रास इटर जो घास खाने वाले हैं ग्रास हापर आर्थर पोड़ा का मेंबर है रैबिट होता है ना काउज बुफैलोज यह सब किस में आएंगे हर्भी और्स में आएंगे टो जहां कहीं भी इन जीनों का क्लासिफिकेस्टन करना होगवा उनका नूीट्र्पिज न अम क्या लिखेंगे लीखिएंगे चले दूसरा देखते हैं कार्णी और्स कार्णी और्स का मतलब क्या होगा तो आनसर है फ्लेस इटर । फ्लैस इटर मांस खाने वाले फ्लेशीटर में मैं जैसे कि लायन हो गया टाइगर हो गया, ओल्फ हो गया जैकाल हो गया तो लायन, टाइगर ओल्फ, जैकाल, लेपाइड ते आलार कार्नियोर्स वो मांस आ रही है फिर आईए तीसरा देखे आमनियोर्स आम्नियोर्स आम्नियोर्स का मतलब बोथ दोनो जिसमें के हम लोग आते हैं इसी तरह से चौथा आता है सांग्वी ओर्स सांग्वी ओर्स ब्लड फीड करने वाला लीच एनलीडा है निलसी आइटी में लिखा है ये क्या होता है भई तो आंसर है ब्लड फीडर जो ब्लड को फीड करने माले है कहने का मतलब आता है कि जब एक फीजियोलाजी को आप डिस्काइब करेंगे तो उस फीजियोलाजी में कई ऐसे करेक्टर्स मिलेंगे जिन करेक्टर्स के बेस पर एनिमल को इसली आप क्लासिफाई कर सकते हैं तो इस्ट्वेंट्स यह रहा आज के लेक्चर का कांसेप्ट कि हम लोग कैसे कैसे जीमों को क्लासिफाई करते हैं आगे हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में जब आएंगे तो कुछ और फ्रिजियोलाजिकल करेक्टर के बेस पर क्लासिफीकेशन की क्राइटेरिया को डिसकस करेंगे तब तक बाई